Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Team. English League Cup league का मैच हो रहा है, मींस इंग्लिश कबराओ लीग का, जो कि Nottingham Forest and Manchester United के बीच खेला जाएगा तीन घंटे छियालीस मिनट के बाद रात को डेढ़ बजे। ऑलरेडी इन दोनों टीम्स का मैच प्रीमियर लीग में अभी हुआ था, जिसमें तीन ज़ीरो से नॉटिंघम फॉरेस्ट हारी थी। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करें, मेरा TELEGRAM CHANNEL है, लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में। जिन लोगों को पता है उनको तो पता ही है, जिन लोगों को नहीं पता, जो नए हैं उनको बता दूं कि इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। और गाइस, हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। बढ़ते हैं आगे, बात करें अगर हम इस मैच की तो अभी टीम नहीं दिखाऊंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात कर लेते हैं कुछ स्टैट्स, कुछ एनालिसिस, कुछ प्रेडिक्शंस की। तो सबसे पहले बात करें ए मैच की, तो देखो यार ये मैच हो रहा है जो कि नॉटिंघम के होम में हो रहा है। मीन नॉटिंघम इस मैच में होम है एंड मैनचेस्टर यूनाइटेड अवे में खेल रही है। तो इस बात का जैसे कि मैं आपको बता दूं कि मैच जो है वो तो भाई इंग्लैंड में है ना, इसलिए वो बात छोड़ दो। यू यूके में मैच है, यूनाइटेड किंगडम में, इसलिए इस बात की बात करना बेकार है। तो सबसे पहले बात करें तो आप इस मैच में to three ten member contest खेल सकते हो, फोर मत खेलना, खेल लो वो आपकी इच्छा, लेकिन मेरा काम है समझाना जो मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ। तो आगे से बात करें कैप्टन सजेशंस की, तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो रैशफोर्ड एंड ब्रूनो फर्नांडिस को सजेशन देने की ज़रूरत नहीं थी। मीन्स सबको पता है कि रैशफोर्ड एंड ब्रूनो फर्नांडिस कितनी ज़बरदस्त फॉर्म में है और ये किसी भी एंगल से की प्लेयर नहीं है, क्योंकि ये सबकी टीम में होने वाले हैं। इसलिए ये जो है ये आपके लिए captain suggestion and vice captain suggestion है जो आप ऑलरेडी रखोगे। शायद आप मेरी वीडियो ना भी देखते तो भी आप इस मैच में रैशफोर्ड एंड ब्रूनो फर्नांडिस को वाइस कैप्टन एंड कैप्टन रखते, ठीक है। एंड बात आती है वैग्रोस्ट की। देखो यार वैग्रोस्ट जिस टीम से आया ना उस टीम में इस बंदे का काफ़ी बोलबाला था, लेकिन एंड में जब इसने टीम से रिटायर होना था, जब ये पहले जिस टीम में हुआ करता था, इसने मतलब काफ़ी रिटायरमेंट झेली है। मतलब आप मानेंगे नहीं, दो साल में आई थिंक तीसरी टीम है ये। और दूसरी बात यह कि वैग्रोस्ट उतना खास प्रदर्शन दे भी नहीं पा रहा। अभी पता चलेगा कि कब गोल करता है, क्योंकि लास्ट मैच में भी ये धोखा दे गया मेरे को, गोल नहीं किया, ये आर्सेनल से हार गए थे और इसी के कारण मेरी टीम में नुकसान हुआ था, सिर्फ इसके कारण। कहाँ मैं समझ रहा था कि वैग्रोस्ट गोल करेगा और ये बिल्कुल फ्लॉप हुआ, बट मैं एक भरोसा और करना पड़ेगा इस पर। आगे से बात करें और आप इंजरी कह लो या ना खिलाना कह लो, मार्शल को नहीं खिलाया जा रहा, इसलिए मैंने इसका नाम इंजरी में दे दिया। इंजर्ड है नहीं है इस बारे में अभी न्यूज़ नहीं आई, लेकिन खेलता है तो अच्छी बात है। बाकी अभी तक ऐसा लग रहा है कि मार्शल को काफ़ी टाइम से चांस नहीं मिला, सो मैंने अभी इसका काम इसका नाम इधर डाला है, ठीक है। एंड आगे से अगर बात करें तो winning chances from both the side, जैसे कि आपको पता है कि नॉटिंघम फॉरेस्ट का ये होम है, बट उन्नीस परसेंट विनिंग चांसेस इसलिए हैं क्योंकि थोड़ा सा प्रैक्टिसेबल की इन्होंने प्रैक्टिस ज़्यादा की होगी as compare to Manchester United. और दूसरी बात ये कि मैनचेस्टर यूनाइटेड के 81% विनिंग चांसेस हैं। लेट्स सी कि होता क्या है, क्योंकि जो हम सोच रहे हैं क्या वैसा होता है, पता चलेगा अभी ये। एंड आगे से अगर बात करें गोल चांसेस की, तो नॉटिंघम फॉरेस्ट का जैसे कि लास्ट मैच में तो इन्होंने तीन ज़ीरो से उनको हरा दिया था। आप सबको पता है कि लास्ट मैच प्रीमियर लीग में अभी हुआ था, मतलब आप मान लीजिए बीस पच्चीस दिन पहले ही, जिसके अंदर मैनचेस्टर यूनाइटेड ने नॉटिंघम फॉरेस्ट को तीन ज़ीरो से हराया था। लेकिन आज मुझे लग रहा है कि तीन गोल तो होंगे यूनाइटेड के, लेकिन एक गोल नॉटिंघम का आ सकता है, पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है, इसलिए थोड़ा मैं उस डाउट में हूँ। क्लीन शीट के ऊपर बेसिस पे भी मैंने टीम नहीं क्रिएट की, मेरी जो टीम अभी आप देखोगे वो क्लीन शीट वाली नहीं है। तो बढ़ते हैं अब टीम की ओर। सबसे पहले बात की जाए गोल कीपर की, देन देखो गाइस गोल कीपिंग में लेने वाला हूँ डी हैंडरसन को। जैसे कि आपको पता है कि डी एन हैंडरसन को मैं हर बार ट्राई करता हूँ। नॉटिंघम फॉरेस्ट अपने प्रीमियर लीग में सबसे लो टीम, लो क्लास टीम कहलाई गई है इस बार। हालांकि प्लेयर बहुत बड़े हैं, ब्रैनन जॉनसन हो गया, जैसे लिंगार्ड हो गया, है ना, तो प्लेयर बहुत बड़े हैं, लेकिन एक होता है ना, जीत नहीं पा रही है टीम। सो डी हैंडरसन के ऊपर भी काफ़ी इफेक्ट आएगा, मतलब अच्छा करे, मैं तो चाहता हूँ कुछ अच्छा करे, कुछ अच्छा कुछ चेंजेस लाए गेम में, गेम गोल वगैरह रोके, मैं तो चाहूँगा। एंड आगे से डिफेंडिंग की बात करें, जैसे ल्यूक शॉ, अब ल्यूक शॉ का क्या है कि इसकी वापसी हुई है, वैसे इंजर्ड चल रहा था लेकिन अब वापसी की थी इसने लास्ट मैच में, सो मैं उस उस नज़रिए से इसको ले रहा हूँ। आगे से बात की जाए तो जैसे कि एल मार्टिनेज लास्ट मैच में गोल कर गया, अब आपने देखा होगा लिसेंड्रो मार्टिनेज ने अभी कुछ दिन पहले गोल हुआ था आर्सेनल के खिलाफ, तीन दिन दो दिन पहले, जिसके अंदर इसका नाम था। सो एल मार्टिनेज ने बहुत बढ़िया गोल लगाया था, लेकिन दुर्भाग्यवश ये टीम हार गई थी। एंड आगे से अगर बात करें ए वैन बिसाका, ए वैन बिसाका को जगह अगर आप कोई प्लेयर बदलना चाहते हैं then you can go with H Maguire या डेलट। देखो लिंडलॉफ को मत लेना, बिल्कुल घटिया प्लेयर, बिल्कुल मैं तो लेता नहीं इसको, ठीक है, इसलिए अभी मैं बिसाका को सेव कर रहा हूँ। एंड एन विलियम्स की बात करें, अभी मैंने निको विलियम्स भी यहाँ से ले रखा है। सो निको विलियम्स को भी यहाँ से इसलिए ले रखा है गाइज क्योंकि हो सकता है वो खेले, अगर बाई चांस नहीं खेलता तो मैं इसकी जगह पर एस ऑरियर को ले लूँगा। मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ कि यहाँ बाद में बोलो तुमने बताया नहीं था। आगे से अगर बात करें तो यहाँ पर लूँगा ब्रूनो फर्नांडिस को। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ब्रूनो फर्नांडिस एक मेन प्लेयर है, मैं कहूँ या ना कहूँ आप लोगे, और होना भी चाहिए क्योंकि ब्रूनो फर्नांडिस आप सबको पता है कि पोर्टुगल से बिलोंग करता है, रोनाल्डो के साथ कितना टाइम खेला है, इस इस क्लब से भी खेला है, प्लस कंट्री साइड से तो खेलता ही रहेगा। सो मतलब वो चीज़ देखती आ रही है कि ब्रूनो फर्नांडिस ने प्रदर्शन बहुत अच्छे दिए हैं। एंड सी एरिक्सन की बात करें, जैसे कि एरिक्सन भी लास्ट मैच में देखा जाए इस लीग में तो जैसे कि एंटोनी ने गोल कर दिया था, तो मैं अगले दो मैचेस में प्रीमियर लीग में इसे ट्राई किया बट इसने गोल किया नहीं, तो मैं एंटोनी पे मेरे से भरोसा नहीं हो रहा। हालांकि प्लेयर बहुत अच्छा है, प्लेयर तो ऐसा है कि कमर तोड़ दे भाई सामने वाली टीम की, ऐसा प्लेयर है, लेकिन चक्कर क्या है कि भरोसा नहीं हो रहा, और जब भरोसा ना हो तो मैं प्लेयर नहीं लेता हूँ। यहाँ तक कि आप मानोगे नहीं, मैंने की प्लेयर में इसका नाम तक नहीं दिया, आप समझ जाओ। बाकी जीएल वालों को दे रहा हूँ, जीएल में आप ट्राई करना। मैं एरिक्सन को लूँगा क्योंकि पॉइंट मैटर करते हैं यार, गोल भी मैटर करता है, लेकिन मैनचेस्टर यूनाइटेड का मैच है तो पॉइंट ज़्यादा मैटर करते हैं। एंड जी स्कार्पा की बात करें, स्कार्पा पहले मैक्सिकन लीग में खेला करता था, मैं भूल गया हूँ, पता नहीं मैक्सिकन में खेलता था या किस लीग में खेलता था, तो उसमें जी स्कार्पा ने कहा प्रदर्शन काफ़ी मतलब ज़बरदस्त रहा था। हालांकि स्कार्पा का इस मैच में, लास्ट मैच में गोल वगैरह कुछ भी नहीं आया, यहाँ तक कि गोल की ट्राई नहीं हुई, बट बहुत जल्द आप इस बंदे को ऊंचाइयाँ छूते देखोगे नॉटिंघम फॉरेस्ट में, बहुत जल्द हो देखोगे, और ये ऐसे ऐसे गोल करेगा आप खुद बोलोगे कि यार कहा था किसी ने, मतलब सही बता रहा हूँ क्योंकि स्कार्पा ऐसी ऐसी चीज़ है, ऐसा प्लेयर है। आगे से कोई खास प्लेयर इनका है नहीं, एक था फ्रूलर, बट फ्रूलर की जगह मैंने ले लिया डिफेंडर, सो यहाँ पे बात खत्म कर देते हैं। अब बढ़ते हैं स्ट्राइकिंग की ओर, तो यहाँ पर है मार्कस रैशफोर्ड। कॉन्सिस्टेंसी में गोल अगर कोई कर पा रहा है, जो अगर कोई प्लेयर जो कर पा रहा है वो सिर्फ और सिर्फ मेरी नज़र में रैशफोर्ड है।
रैशफोर्ड ऐसा है कि अगर ब्रूनो फर्नांडिस तीन में से दो गोल करता है तो ये बंदा तीन में से चार गोल कर रहा है तीन मैचेस में, मतलब रैशफोर्ड ऐसा खेल रहा है। सो रैशफोर्ड की गेम प्ले अलग हुई हुई है। मार्शियल का अभी कोई अपडेट जैसे कि नहीं आया, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि खेल नहीं रहा, अब इंजर्ड है कि इंजरी के कारण नहीं खेल रहा ये बात नहीं पता, लेकिन खेल नहीं रहा, सो अभी मैंने लिया नहीं, इसलिए मैं उसकी जगह पर किसको ले रहा हूँ, वैगरोस को। और अगर मान लीजिए वैगरोस तो आपको नहीं लेना, कई लोग होते हैं कि वो नहीं लेते, तो आप इसकी जगह डिफेंडर ले सकते हो, बट मैं कहूँगा कि मत लेना। स्ट्राइकर स्ट्राइकर होता है, डिफेंडर डिफेंडर, ज़मीन और आसमान का फ़र्क हो जाएगा टीम में, नहीं तो फिर आप मुझे कम, अ, अ, वो करोगे, क्या बोलते हैं, मुझे ब्लेम करोगे। एंड आगे से बात करें ब्रैनन जॉनसन की, आप सोच रहे होगे कि मैंने एम गिब्स वाइट सतासी परसेंट सेलेक्टेड प्लेयर को लिया क्यों नहीं। अब मैं रीज़न बताता हूँ। ब्रैनन जॉनसन को लेने का रीज़न है पेनल्टी टेकिंग, ठीक है, और सेकंड ये रीज़न है कि जब भी स्ट्राइकिंग पे मतलब मैंने देखा है तो ब्रैनन जॉनसन के as compare to M Gibbs White goal ज़्यादा होते हैं, आपने लास्ट मैच में भी देखा होगा। और एम गिब्स वाइट क्या है, वो असिस्ट किंग है। अगर एम गिब्स वाइट इस मैच में कुछ करता है, मान लीजिए एक आधा, तो एक आधी असिस्ट, गोल अगर करता है तो फिर तो ये मैच हमारे हाथ से जाएगा, बट भगवान करे गोल हो ही ना, क्योंकि मैंने जिस हिसाब से टीम क्रिएट किया, मानोगे नहीं मैंने अवानी का नाम तक नहीं लिया, हालांकि इनका स्क्वाड बिगड़ता जा रहा है, मतलब क्या समझ, क्या बोलूँ अब मैं, जैसे सरिज भी इतना अच्छा है, क्रिस वुड इतना अच्छा है, अवानी अच्छा है, और किस किस को लेगा बंदा। सो यहाँ पर हमें अपने मनाना पड़ेगा दिल को, सो एक जगह रिस्क लेना पड़ेगा। बात करें कैप्टन की, कैप्टन है सब लोगों की तरह मेरा भी रैशफोर्ड, क्योंकि मैं रैशफोर्ड को काफ़ी शुरू से कैप्टन रखता आ रहा हूँ और जीतता भी हूँ। और मेरा जो वाइस कैप्टन होने वाला है वो होगा ब्रूनो फर्नांडिस, क्योंकि ब्रूनो फर्नांडिस से मैं एक्सपेक्टेशन हर मैच में लगाता हूँ कि अगर रैशफोर्ड ना चले तो कम से कम ब्रूनो चल जाए, मतलब ये दोनों। और आगे भाई जीएल वालों के लिए बता दूं कि आपने अपनी टीम में एक में आपने कैप्टन ट्राई करना है, ब्रैनन को रखना है, ठीक है, रैशफोर्ड को तो रखना ही रखना है, ब्रूनो को रखना है, और, अ, एक प्लेयर है एंटोनियो, उसको भी लेना है, ठीक है, एंटोनी, ठीक है, एंटोनी मैथ्यूज डॉस सैंटोस को लेना है, वैगरोस्ट को ट्राई करना है as a captain vice captain, risk है, रिस्क टेकिंग है, ठीक है, बस। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।